जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। आज की इस वीडियो पे वीडियो में हम लोग एक विशेष टॉपिक पे बात करने वाले हैं, जो कि ये टॉपिक निकल करके आया है। मैंने आप लोगों को पता होगा बहुत सारे वीडियोस में मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हूँ, व्हाट्सअप नंबर, जहाँ से बहुत सारे बच्चों से फीडबैक लेकर के उनसे बात करके और एक कंक्लूज़न हमने निकाला है कि ऐसी क्या वजह होती है कि ज़्यादातर बच्चों के जो मार्क्स होते हैं 80 से लेके 89 मतलब नवासी तक में ही रुक जाते हैं, ऐसा क्या वजह होती है। तो उसकी डिटेल एनालिसिस के बाद मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कशन में लिया है जिस पे आप लोगों को ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ये वीडियो आपके क्लासेस से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो क्लास की वीडियो आती है उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वीडियो आपकी तैयारी में चार चांद लाने वाला है। ठीक है, तो देखिए, सबसे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं कि आपके इस channel Amrit Academy official YouTube channel पे हम लोग हर तरीके के टीचिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से ये चीज़ें होती हैं। ठीक है ना, तो देखो CTET का पेपर की एक बार मैं आप लोगों को बता दूँ, एक सेकंड मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ क्या पैटर्न होता है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ CTET paper 2 के, तो इसमें कैसे प्रश्न आते हैं, कितने क्वेश्चंस होते हैं, ये चीज़ों के बारे में भी थोड़ा सा हल्का सा मैं आप लोगों को नॉलेज दे देता हूँ। एक सेकंड, हाँ ठीक है। <clears throat> जैसा आप लोग थोड़ा बहुत परिचित होंगे कि जो दो लैंग्वेज हमारी आती हैं, चाहे आप एक हिंदी ले सकते हो, एक चाहे कोई सी भी बाईस भाषाओं में से कोई सी भी ले सकते हो, जो तीस तीस नंबर की होती हैं, ये चीज़ें पता है आपको। और एक आता है सीडीपी, बाल विकास और शिक्षण शास्त्र, यहाँ से आपको जो है तीस क्वेश्चन मिलते हैं तीस नंबरों के। ठीक है, और आपके सब्जेक्ट से अगर आप मैथ साइंस बैकग्राउंड से है तो उससे साठ क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, और अगर आप एसएसटी से हैं मतलब सोशल साइंस है तो भी साठ आते हैं। कुल मिला के आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन देखने को मिलता है। ठीक है, अब कमी कहाँ रहती है मैं उस पर बात करता हूँ। और जिनके भी 80 से लेकर के 89 के बीच में नंबर आते हैं, मैं मानता हूँ कि उनकी मेहनत में कोई कमी नहीं है, ये बात हकीकत है। बट वो क्या स्ट्रेटजी फॉलो कर रहे हैं उसमें मुझे थोड़ा सा शक लगता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट से आप बात किया है, आप में से ही पर्सनली बात किया है। और हाँ, मैं आप लोगों को भी बता देना चाहता हूँ जिनको लगता है कि सर मुझे डिस्कशन की बहुत ज़रूरत है और हमने पूरी अपनी मेहनत लगाई और मुझे नहीं लगता है कि चीज़ें सही हो रही हैं, ठीक है, तो आप लोग भी कमेंट करके पर्सनली व्हाट्सअप के थ्रू हमसे चैट कर सकते हैं, मैं आप लोगों का सोल्यूशन ज़रूर दूंगा। और हाँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि व्हाट्सअप पे कॉल मत किया करिए, आप लोग मैसेज कर दिया करिए, मैं फ्री टाइम में उसको रीड करके आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। ठीक है, <clears throat> अच्छा देखो क्या होता है, अगर हम हिंदी की बात करें 30 में से ज़्यादातर बच्चे जो हैं इसमें नंबर लेके आ जाते हैं। <clears throat> आप अगर मैं एवरेज की बात करूँ तो 17 से 20, जो अभी तक देखा है 17 से 20 या मान लो 22 नंबर तक अच्छे से आराम से बच्चे लेके आ जाते हैं, ठीक है। दूसरी भाषा उसमें भी इतने के लगभग कुछ बच्चे तो और भी कम मैंने देखा है जो सबके एनालिसिस किए हैं, 12 से लेकर के 20 मान लो, इतने के रेंज में ये वाले मार्क्स लेके आ जाते हैं। ये एवरेज में बता रहा हूँ कि जिनके मार्क्स 90 से कम आ रहे हैं उनके मैं बता रहा हूँ इतने आ रहे हैं। अभी मैं इसका सोल्यूशन भी आपको बताऊँगा। शिक्षण शास्त्र में अब इस पर डिपेंड करता है, कुछ बच्चे को जिनका सब्जेक्ट कमज़ोर है वो इनमें अच्छा कर रहे हैं। इसमें कुछ लोग लगभग एवरेज अगर मान के चले तो 20 या 20 से लेकर के 23 या 22 तक एवरेज मार्क्स यहाँ पे लेके आते हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो लोग प्रिपरेशन कर चुके हैं, ठीक है ना, एक एनालिसिस के बाद बता रहा हूँ। अब गड़बड़ कहाँ करते हैं ये लोग, गणित और विज्ञान में कर जाते हैं। इसमें इनके कितने मार्क्स हो जाते हैं लगभग, अगर मैं बताऊं <clears throat> तो कुछ बच्चों के देखे मैंने 30 से भी कम रहते हैं, 60 में से 30 से भी कम रहते हैं, 25 से लेकर के 30 या 32 की रेंज में आते हैं, ठीक है। ये मैं क्यों बता रहा हूँ उस पर भी अभी मैं आता हूँ। ये आ गया। तो अगर आप इन एवरेज को देखोगे ना <clears throat> तो आपको लगे देखेगा अपने आप ही इतना आता है जो कि आपका 85 की रेंज में या उससे कम नंबर बन रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है कि देखिए 50% क्वेश्चंस जो होते हैं <clears throat> वो आसान ही होते हैं, जिसमें सारे बच्चों के इतने एवरेज मार्क्स आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ से जैसे अगर आपने, जैसे मैं सीडीपी की बात करूँ, 20 नंबर तक तो एवरेज मतलब जो ठीक ठाक पड़ा है वो ला सकता है। उसके ऊपर जो कुछ क्वेश्चंस आते हैं, जो 10 क्वेश्चन होते हैं, जहाँ पे 10 में से 3 तो आप छोड़ दो, 3 तो ऐसे होते हैं जो बहुत टफ होते हैं, ठीक है ना। टफ क्या मतलब बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं, उसमें टीचर भी एक बार को गड़बड़ हो जाते हैं, ठीक है। <clears throat> अब आते हैं आपके 4 से 5 क्वेश्चन, जहाँ से आप रिजल्ट में बीट करते हो, ठीक है। इसमें बच्चे आ जाते हैं 50-50 में, 50-50 में इन द सेंस कि दो ऑप्शन में आके फंस जाते हैं। उनको लगता है कि ऑप्शन ए भी उतना ही पॉजिटिव लग रहा है मुझे, ऑप्शन बी भी उतना ही पॉजिटिव लग रहा है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अब ये इनकी वीकनेस कैसे दूर होगी उस पर भी मैं बात करूंगा अभी, ठीक है। और देखिए अब मैं आ जाता हूँ मैथ साइंस पे। मैथ साइंस पे देखिए, इस पे मैं अगर बात करूँ कम नंबर आने की, क्योंकि ये अपने आप में थोड़ा सा एक समझ का क्वेश्चन आपका सब्जेक्ट है, जो कि आपको आपने सिलेबस देखा होगा 6 से लेकर के 10th तक आता है। तो आपको तो इसमें बिल्कुल बेसिक से तैयारी करके चीज़ों को समझना है, अंडरस्टैंडिंग बनाना है, इसमें कोई भी आपका तुक्का और वो नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो ये आ गया। अब ये तो हमने देख लिया, ये ये नंबर आते हैं और एवरेज मार्क्स इतने आते हैं। लेकिन अब हम इस पे बात करते हैं आप लोगों से, इसकी स्ट्रेटजी क्या है, ये जो चीज़ें कम आ रही हैं उसको हम रिमूव कैसे करें। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैंने 10 महत्वपूर्ण टॉप पॉइंट्स लिए हैं जिस पे आपको काम करना है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि एक ही बार में आपका अच्छा रिजल्ट आ जाए, 100 प्लस 110 प्लस आपका रिजल्ट आ जाए, तो इन 10 बातों को आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है, ठीक है ना।
<clears throat> चलो एक एक करके मैं आपको सामने बातें लेके आता हूँ। और वैसे ये मुझे आपसे लाइव बताना था, लेकिन आप अभी मैं लाइव क्लासेस नहीं ले पाता हूँ क्योंकि आप थोड़ा सपोर्ट करेंगे, थाउजेंड प्लस हो जाए तो मैं कोशिश करूँगा लाइव आने की, लाइव क्लासेस, इसलिए मैंने पॉइंट्स को लिख लिया है, ठीक है। देखिए, पहला कि आपको अपने एग्ज़ाम पैटर्न से अच्छे से परिचित होना चाहिए, सबसे इम्पॉर्टेंट बात। जैसा मैंने पेपर दिखा दिया, कितने कितने मैंने ऐसे भी एस्पिरेंट से मिले उनको यही नहीं पता कौन से सब्जेक्ट में कितना नंबर का पेपर आता है, तो फिर वैसे लोगों से तो क्या उम्मीद करोगे आप अच्छे नंबर ले आओगे, ठीक है ना। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको अपने एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में पता होना चाहिए कि पेपर ऑफलाइन होता है, इतने सब्जेक्ट में इतने इतने क्वेश्चन आते हैं, ये पहली बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। दूसरी बात पे आपको क्या ध्यान रखना है, दूसरी बात आपको क्या करना है, क्लासेस जो ले रहे हो उसके साथ साथ आपको अपने खुद के नोट्स तैयार करने हैं। ये मैं <clears throat> बता रहा हूँ, जो कमियां अभी हमने ऊपर दिखाई ना नंबर कमाने के लिए, उसमें जो चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन जो इंक्रीज करवाना है आपका, वो इन सारे दस पॉइंट से होंगे अगर आप इसको फॉलो करते हो तो, ठीक है ना। पांच सब्जेक्ट में अगर पाँच पाँच नंबर भी आपके बढ़ जाते हैं तो पच्चीस नंबर आपके प्लस हो जाते हैं, आप सीधा एक सौ दस के आसपास पहुँच जाओगे, ठीक है। तो सबसे उसके बाद क्या करना है, नोट्स बनाना है खुद से और उसको बार बार रिवाइज भी करना है। आगे भी हम पॉइंट ले रहे हैं, अभी आपको सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या कि आपके पास कौन सी बुक होनी चाहिए और आपको किस चैनल से पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, उस पर मैं बात करता हूँ, ताकि आपकी जो सब्जेक्ट वाला वीकनेस है, सब्जेक्ट में जैसे मैथ और साइंस में जो भी आपका सब्जेक्ट है उसमें अगर कमजोरी है वो कैसे दूर होगी। सबसे पहले आपको एक ऑथेंटिक सेलेक्टेड बुक रखनी है अपने पास, और अगर आप कोई बुक नहीं लेना चाहते तो एनसीईआरटी रख सकते हैं नाइन टेंथ की, अगर वो भी नहीं मन है तो कम से कम आपके पास प्रीवियस ईयर की एक बुक ज़रूर होनी चाहिए, ठीक है। ये कर लिया आपने। अब सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है ना बच्चे, क्या है, एग्जाम के लास्ट मोमेंट तक चैनल ही सर्च करते रहते हैं कि कौन अच्छा पढ़ा रहा है कौन बुरा पढ़ा रहा है। नहीं, देखो आपको एक टीचर पे, एक चैनल पे ट्रस्ट करके चलना पड़ेगा। एक बार भरोसा कर लो और उनकी सारी क्लासेस को स्मूथ वे में आज से ही देखना शुरू करो, ठीक है ना। उन्हें, उनसे कमेंट पे उनसे बात करो, अपनी चीज़ों को रखो, अपने डाउट्स क्लियर करो, एक को किसी को मानो, अब अदरवाइज आप इधर उधर लुढ़कते ही रह जाएंगे, ठीक है ना। तो ये सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, चुनाव बहुत ज़रूरी है कि आप कौन सी बुक पढ़ रहे हैं और, और कौन से टीचर से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको अपने सब्जेक्ट पे बिल्कुल जो टॉपिक वाइज करा रहे हैं, जैसे अगर मैं अपने सब्जेक्ट की बात करूँ तो मैंने CTET दिसंबर का क्लासेस शुरू कर दिया है, एक चैप्टर मैथ में हो भी चुका है। हम लोग कैसे करते हैं वो मैं बता देता हूँ। पहला जो पार्ट होता है, पार्ट वन में हम लोग थ्योरी कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, चाहे वो मैथ हो चाहे साइंस हो। पार्ट टू में हम लोग क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक अच्छे टीचर और एक अच्छे चैनल के से जुड़ें, ठीक है। <clears throat> ये हो गया, आपके पास डेटा भी तो होना चाहिए पढ़ना जहाँ से है, ठीक है।
तीसरी बात, अब हम चौथी बात पे आ जाते हैं। अपने चौथी बात आपके साथ ये शेयर करनी है कि सिलेबस के हिसाब से टाइम टेबल बनाए। Time table in the sense ये नहीं कि मुझे दिन में इतने घंटे पढ़ना है, ये पढ़ना है, वो पढ़ना है, नहीं। आपको सिलेबस के जो पांच जो सब्जेक्ट आपके आ रहे हैं उसके हिसाब से ये बनाओ कि इस मंथ तक, जैसे अभी अगस्त चल रहा है तो आप अपना टारगेट बना लो कि जैसे ये सब्जेक्ट में मेरा कम आया था या मुझे कम आता है, सब्जेक्ट साठ नंबर का है तो इसको मैं दो महीने तो इस पर डेली एक एक घंटे का, आधे आधे घंटे का टाइम दूंगा। मैं इस वे में टाइम टेबल की बात कर रहा हूँ। और कभी भी ये टाइम टेबल मत बनाना कि दिन में मुझे एक घंटा उसको ये घंटा, दिन में कुछ नहीं, हमेशा पढ़ते रहना है। उस चीज़ पे कभी टाइम टेबल नहीं होता, क्योंकि आपने स्कूल टाइम में भी टाइम टेबल बनाया होगा, दो दिन फॉलो किया होगा, तीसरे दिन फ्लॉप, तो उसको नहीं बनाना है। टाइम टेबल मैं इस वे में कह रहा हूँ कि आपको एक डेडलाइन देनी पड़ेगी, इससे पहले पहले मुझे थ्योरी कंप्लीट कर लेनी है, इस महीने से पहले पहले इतने टाइम मैं रिवीजन को दूंगा, इतने टाइम मैं मॉक टेस्ट को दूंगा, ठीक है। ये बात हो गई। अब हम आ जाते हैं अपनी पांचवी बात पे, ठीक है। पांचवी बात आपके सामने क्या है, तैयारी को आपको स्मार्ट तरीके से करना है, ठीक है। जब आप अपने चैनल का चुनाव कर रहे हैं किससे पढ़ना है ना, तो उस टाइम आपको इस बात का ध्यान देना है कि कितने स्मार्ट तरीके से क्वेश्चंस कराने, कितने शॉर्ट तरीके से पढ़ना क्या है उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है हमें छोड़ना क्या है, क्या नहीं पढ़ना है हमें, ठीक है। सब कुछ नहीं, किसी भी एग्ज़ाम के लिए हमें सब कुछ नहीं पढ़ना होता है, ठीक है। तो ये बात आपको पता रहनी चाहिए। तो एक स्मार्ट अप्रोच के साथ पढ़ना होता है, ठीक है। ये बातें हो गई, पाँच पॉइंट पे हमने बात कर ली, ठीक है। आते हैं आप अपने अगले टॉपिक पे, अगले पॉइंट पे क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। देखिए मैंने क्या लिख रखा है, जिस टॉपिक से अधिक प्रश्न आते हैं। देखो आप जब प्रीवियस ईयर पढ़ लोगे तो आपको पता हो जाना चाहिए कि कौन से टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसमें कौन सा टॉपिक आप अच्छे से कर पा रहे हो, ठीक है ना। देखो मैंने साफ साफ लिखा है, जिस टॉपिक से अधिक प्रश्न आते हैं तथा जिनमें अच्छे अंक पाए जा सकते हैं उन पर अच्छी पकड़ बनाएं। तो ये आपको एनालिसिस करना पड़ेगा कि आपका कौन सा सब्जेक्ट मजबूत है। जैसे कुछ बच्चे बायोलॉजी से हैं तो उनका तो केमिस्ट्री वाला पोर्शन या साइंस का मजबूत होता है, अदर सब्जेक्ट मजबूत होता है, वो मैथ में वीक है। तो आपको उन सारी चीज़ों को सेपरेट आपको पता होना चाहिए, नाप तोल पूरी होनी चाहिए कि मुझे इस पर ज़्यादा टाइम देना है, इस पर कम टाइम देना है। ये स्ट्रेटजी आपको पता रहनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा छठा पॉइंट हो गया। अब हम बात कर लेते हैं अपने सातवें पॉइंट पे, ठीक है ना। ये होता है सबसे पहले हम क्या तैयार करें या कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें। जब हम तैयारी करते हैं तो हम यही कंफ्यूज हो जाते हैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें, ठीक है ना। तो आप देखो कौन सा सब्जेक्ट पढ़ोगे। अगर मैं अपनी राय दूं तो जो आपको लगता है कि ज़्यादा वेटेज रख रहा है, ठीक है, और आपको लगता है कि ये सब्जेक्ट मैंने बहुत पहले छोड़ रखा है, मैंने पढ़ा नहीं है, या आप रिपीटर्स हैं, जो नए बच्चे हैं मैं उनके लिए भी यहाँ ये बातें बता रहा हूँ, ठीक है। जो और जो रिपीटर्स हैं जिनको लगता है कि कम नंबर आए हैं फिर से दे रहे हैं, उन्हें तो सब कुछ आइडिया हो गया होगा कि कौन सा सब्जेक्ट मुझे पढ़ना चाहिए, क्योंकि उनको पता है कि इस वाले में मेरा कम नंबर आते हैं। तो आप उसके हिसाब से अपना चुनाव कर सकते हैं कि आपको ये सब्जेक्ट पहले पढ़ना चाहिए, ठीक है। मेरी मानो तो पहले सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए।
सब्जेक्ट इन द सेंस कि आपको जो सब्जेक्ट आ रहा है, चाहे आपका एसएसटी हो चाहे मैथ साइंस हो, क्योंकि इनके सिलेबस थोड़े लेंदी होते हैं, इनको कवर करना ज़्यादा ज़रूरी होता है, पहले इन पे काम कर सकते हैं आप, ठीक है। अब ये लास्ट के जो दो तीन पॉइंट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके रिजल्ट को तुरंत ही इम्प्रूव कर देंगे। आठवां पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ये आठवां पॉइंट जो आपके सामने है इसमें है कि P U, P Y Q मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना बहुत ही ज़रूरी है। इसीलिए मैंने कहा ना बुक में आप कोई लो ना लो, प्रीवियस ईयर ज़रूर अपने पास रखो, ठीक है। प्रीवियस ईयर अगर आप लगाएंगे तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन सा <clears throat> पार्ट है जो वीक है, जहाँ से आपके कम नंबर आ रहे हैं, जहाँ से आप बहुत बार गलतियाँ कर रहे हैं। तो उससे रिलेटेड आप यूट्यूब पे पढ़ सकते हो, किसी टीचर से पढ़ सकते हो, बुक पढ़ सकते हो। तो पी वाई क्यू तो आप एकदम समझ लो रामबाण है, इसको अपने पास रखना और इसको पढ़ना जरूर, ठीक है। ये बात हो गई। अब उसके बाद हम आ जाते हैं अधिक से अधिक मॉक टेस्ट लगाओ। नौवां पॉइंट ये है कि और ये मॉक टेस्ट ऐसे होने चाहिए जिसमें आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इन्वॉल्व हो ज़्यादातर, ठीक है ना। 50% प्रीवियस ईयर हो, 50% गेसिंग हो, इस तरह के मॉडल पेपर आपको ज़रूर लगाना है। देखो क्या है कि बच्चे ना डरते हैं, टेस्ट देने से डरते हैं, आप बिल्कुल भी नहीं डरना। कम नंबर आए कुछ भी आए, जब भी आपको फ्री टाइम मिले तो उठा के टेस्ट लगा लो, ठीक है ना। तो ये तीन लास्ट के पॉइंट जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब मैं आखिरी पॉइंट की इसकी बात कर लूँ तो क्या है दसवां पॉइंट, टेस्ट के विश्लेषण से। जब आप टेस्ट देते हो ना तो उससे आपको पता चलता है कि कौन से में कम नंबर आया, कौन से में ज़्यादा नंबर आया है, उसका एक विश्लेषण आप करो, ठीक है ना। एनालिसिस किया, वहाँ से पता चल गया। अब उसके हिसाब से आप अपने तैयारी में थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। जिस वे में तैयारी कर रहे थे उसको थोड़ा चेंज करेंगे, ठीक है, कि ये वाला सब्जेक्ट पे कम नंबर आए हैं तो अब हम ज़्यादा टाइम इसको देंगे, तो इस पैटर्न को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये 10 महत्वपूर्ण पॉइंट जो आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना था वो मैंने शेयर कर दिया। आई होप आप लोगों को कुछ हद तक चीज़ें कंफर्म हो गई होंगी। क्यू नंबर, ये, ये नंबर मैंने हर एक सब्जेक्ट में मिनिमम 5 क्वेश्चंस आपके इम्प्रूव करने के लिए ये तरकीब बताई है। आप समझ लो अगर आप 85 पे हैं, आप 25 नंबर आपके बढ़ जाते हैं, ठीक है ना, तो कितने हो गए आप समझ लो लगभग 100 प्लस आप पहुंच जाओगे, ये एक एवरेज। और आप अगर स्ट्रांग तरीके से इन बातों को फॉलो कर लेते हो तो मुझे नहीं लगता कि आप 110 120 से नीचे नंबर लाएंगे, ठीक है। तो बाकी क्लासेस मैं आप लोगों की स्टार्ट कर ही चुका हूँ, आप लोग वहाँ से जुड़ करके धीरे धीरे चीज़ों को कवर करना शुरू कर सकते हैं, पैटर्न को फॉलो कीजिए, ठीक है। तो इन सारी बातों को एक बार और आप देख लीजिएगा, हो सके तो इन्हें नोट भी कर लेना 10 पॉइंट, और अपने डेस्क के सामने चिपका लेना कि मुझे ये ये कामों पे फोकस करना है, आप चाहते हैं अच्छा रिजल्ट लाना, क्योंकि जितना ही आप इग्नोर करोगे चीज़ों को उतना ही आपका टाइम जाएगा, हर एक साल अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट चला जाएगा, ठीक है, और क्लियर नहीं होगा PAPER. और आपको पता है बिना CTET क्लियर किए आप किसी भी टीच गवर्नमेंट टीचिंग एग्जाम्स में अपीयर ही नहीं हो सकते, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखो। और हाँ, एक बार मैं फिर से आपको बता देना चाहता हूँ, अभी हमने अपना TELIGRAM ग्रुप भी बना लिया है, जिनको जुड़ना है वो जुड़ सकते हैं, मैं लिंक डाल दूंगा यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट में भी पिन कर दूंगा, ठीक है। तो इतनी सी बात है, तैयारी में लगे रहिए। और आज अभी हमने डिविजिबिलिटी रूल पढ़ लिया है। आज हम लोग शाम के आपकी जो क्लास आएगी साइंस का एक चैप्टर आएगा। हम लोग ऐसे कर रहे हैं, एक चैप्टर मैथ का कर रहे हैं, फिर एक चैप्टर साइंस का, ठीक है ना। और हर एक चैप्टर के मिनिमम दो पार्ट, मैक्सिमम चैप्टर के लेवल पर डिपेंड करता है। जैसे कि मैथ और साइंस की चिंता आप लोग छोड़ दीजिए, वो मैं करवा दूंगा कैसे मुझे कराना है, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं। I hope कुछ ना कुछ आप लोगों को ज़रूर नॉलेजेबल चीज़ें मिली होंगी, तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, उससे मुझे पता चलता है कि हाँ आप लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, ठीक है। और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए। चलो bye bye, take care, thank you so much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।